हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आप में से कुछ लोगों की क्वेरीज आए थे कि क्या सर टर्म प्लान लेना फाइनेंशियली वाइज डिसीजन है या नहीं है, यानी हमें टर्म प्लान लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, और टर्म प्लान लेना भी है तो किन के लिए लेना है, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेरीज आ रहे थे। तो जब हमने इसके ऊपर डिटेल्स देखा तो मुझे लगा कि ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर किया जाना चाहिए कि टर्म प्लान है क्या, टर्म प्लान लेने की ज़रूरत है तो किन को लेने की ज़रूरत है और किन लोगों की टर्म प्लान की ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो में हम टर्म प्लान के ऊपर डिटेल से बात करने जा रहे हैं। तो अगर आपको टर्म प्लान के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए या फिर आप टर्म प्लान लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए। लेकिन अगर आप टर्म प्लान लेना नहीं भी चाहते हैं और इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो एटलीस्ट आप इंफॉर्मेशन गैदर कर लीजिए, क्योंकि किस चीज़ की कब ज़रूरत पड़ जाए हमें नहीं पता है। आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए क्योंकि ये वीडियो आपके लिए आगे चल के बहुत ज़्यादा काम आ सकता है। तो चलिए देखते हैं टर्म प्लान के बारे में डिटेल से। तो हम में से बहुत सारे लोग हज़ारों में अर्न कर रहे हैं, बहुत सारे लोग लाखों में अर्न कर रहे हैं और इवन बहुत सारे लोग करोड़ों में अर्न कर रहे हैं। और हमारा जो फैमिली मेम्बर है वो एक तरह का अच्छा खासा फैसिलिटी इंजॉय कर रहा है, एक तरह का अच्छा खासा फाइनेंशियल फ्रीडम इंजॉय कर रहा है। और लाइफ अनसर्टन है, पता है लाइफ में कभी भी कुछ भी हो सकता है, भगवान ना करे कुछ ऐसा हो। लेकिन अगर आप अपने फैमिली मेम्बर के साथ नहीं रहे तो क्या आपका family member same financial freedom enjoy करेगा, क्या सेम फैसिलिटी एंजॉय करेगा जो अभी एंजॉय कर रहा है? अगर इसका आंसर है नो, यानी अगर आप फैमिली मेम्बर के साथ नहीं रहते हैं तो उनको अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, जो फैसिलिटी अभी इंजॉय कर रहे हैं वो फैसिलिटी इंजॉय नहीं कर पाएंगे, आपको बच्चों को भी दिक्कत उठाना पड़ेगा। तो आपको अपने फैमिली मेम्बर के लिए कुछ ना कुछ करने की ज़रूरत है। अगर आपके सामने ऐसा सिचुएशन है तो फिर आपको टर्म प्लान लेने की ज़रूरत है। स्पेशली टर्म प्लान उन मिडिल क्लास लोगों के लिए जो कि अपने फैमिली का पूरा देखभाल करते हैं। अगर बाई चांस आप ना रहे तो फैमिली में बहुत सारे फाइनेंशियल क्राइसिस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि हमने कोविड टाइम पे देखा था कि बहुत सारे लोगों को वहाँ पे प्रॉब्लम फेस करना पड़ा था और बहुत सारे लोगों का अनसर्टेन डेथ हुआ था। पता नहीं है लाइफ में कल क्या हो सकता है या कल क्या होगा। तो ऐसा सिचुएशन अगर है तो हमें अपने फैमिली मेम्बर के बारे में सोचने की ज़रूरत है और वहाँ पे हमारे हेल्प करता है टर्म प्लान। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि टर्म प्लान होता क्या है। अगर हम टर्म प्लान की बात करें तो टर्म प्लान आपका एक पॉलिसी है जो पॉलिसी होल्डर को एक कवरेज प्रोवाइड करता है।
दुर्भाग्यवश अगर आपको कुछ हो जाता है तो जो भी नॉमिनी है उसको एक लमसम अमाउंट मिलता है ताकि उनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम फेस करना ना पड़े। तो जो कि टर्म प्लान हमें एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, उनको एक फाइनेंशियल फ्रीडम देता है और वो सारे फैसिलिटी इंजॉय कर सकते हैं जो आपके साथ वो सारे फैसिलिटी इंजॉय कर रहे थे। तो different types of term plan होते हैं। अब हमारे लिए कौन सा बेहतर टर्म प्लान है उसके लिए हमें different types of term plan को समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपका आता है रेगुलर टर्म प्लान, जहां पे हम काफ़ी छोटे से अमाउंट में प्रीमियम पे करते हैं और प्रीमियम पे करने के बदले हमें वो कवरेज प्रोवाइड करता है। अगर पॉलिसी के दौरान हमें कुछ होता है तो वहाँ पे लमसम अमाउंट नॉमिनी को प्रोवाइड किया जाता है। अगर मैच्योरिटी के टाइम पे हमें कुछ नहीं होता है तो यहाँ पे मैच्योरिटी के बाद आपको कुछ नहीं मिलता है। तो दूसरा टर्म प्लान आता है हमारा return of premium term plan. ये आपका रेगुलर टर्म प्लान का जस्ट अपोजिट है, लेकिन इसमें हमें थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम पे करना पड़ता है। यानी अगर आपने रेगुलर टर्म प्लान में 500 रुपीज़ का प्रीमियम पे कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको 1000 रुपीज़ मंथली प्रीमियम पे करना होगा। अब यहाँ पे हम ज़्यादा प्रीमियम क्यों पे करते हैं? क्योंकि अगर हमें मैच्योरिटी तक कुछ नहीं हुआ तो यहाँ पे जितने भी हमने प्रीमियम पे किए हैं वो प्रीमियम पूरा का पूरा वापस हो जाएगा। अगर कुछ होता है तो जो लमसम अमाउंट है वो नॉमिनी को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो भी आपने प्रीमियम पे किया है वो प्रीमियम वापस मिलने की गारंटी होती है। तो इसके लिए आपको डबल चार्ज करना पड़ता है, यानी डबल पे करो और मैच्योरिटी तक कुछ नहीं हुआ तो सारा प्रीमियम जितने भी पे किए वो सारा वापस लो। और एक तीसरा टर्म प्लान है जो कि न्यू आया है, जिनके बारे में बहुत कम लोगों को पता है, वो है आपका जीरो कॉस्ट टर्म प्लान। अब इसमें एक्स्ट्रा फैसिलिटी क्या है? इसमें एक्स्ट्रा फैसिलिटी क्या है कि जितना प्रीमियम आप रेगुलर टर्म प्लान में पे करते हैं उतना ही प्रीमियम आपको जीरो कॉस्ट टर्म प्लान में भी पे करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है कि आप एक सर्टेन एज के बाद अपने पॉलिसी को विड्रॉ कर सकते हो और जो भी आपने प्रीमियम पे किया है वो प्रीमियम आपको वापस मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल, आपने 25 ऑफ ईयर्स के एज में आपने क्या किया, आपने टर्म प्लान लिया और आपका 60 ईयर्स तक आपको कुछ नहीं हुआ। अब आपको 60 ईयर्स के बाद लगता है कि आपको टर्म प्लान की ज़रूरत नहीं है, हमने रिटायरमेंट के बारे में ऑलरेडी सोच रखा है। तो आप कंपनी को बोल सकते हैं कि भैया मेरा टर्म प्लान आप यहीं पे स्टॉप कर दो, हमें आगे टर्म प्लान की ज़रूरत नहीं है। तो आपने जितने भी प्रीमियम पे किए माइनस जीएसटी, यानी जीएसटी वाला पार्ट आपको नहीं मिलेगा, जीएसटी वाला पार्ट छोड़ के जितने भी आपने प्रीमियम पे किए हैं वो सारा प्रीमियम आपको कंपनी वापस कर देगी। यानी यहाँ पे हमें प्रीमियम भी कम पे करना पड़ रहा, या फिर हम जब चाहें एक सर्टेन एज के बाद अपने पॉलिसी को बंद करके सारा प्रीमियम हम वापस ले सकते हैं। तो ये सबसे धमाकेदार प्लान हमें लगता है, क्योंकि यहाँ पे हमें प्रीमियम भी कम पे करना पड़ता और हमारा जितना भी प्रीमियम पे किया वो सारा का सारा वापस भी मिल जाता है। तो ये तीन टाइप के टर्म प्लान होते हैं। तो अभी तक जो हमने तीन टाइप के टर्म प्लान देखे, सबसे बेहतरीन हमारे लिए लगा जीरो कॉस्ट टर्म प्लान। तो जीरो कॉस्ट टर्म प्लान के बारे में हम और डिटेल से देखते हैं और अगर हमें टर्म प्लान लेना है हम कहाँ से टर्म प्लान ले सकते हैं इसके बारे में भी हम डिटेल से देखते हैं।
अगर हम जीरो कॉस्ट टर्म प्लान की बात करें तो यहाँ पे जनरली आपका लॉन्ग टर्म के लिए होता है, यानी 35 टू 40 ईयर्स के लिए ये होता है। अगर आपको लगता है कि उतने टाइम के लिए हमें पॉलिसी की ज़रूरत नहीं है तो आप एक सर्टेन एज के बाद इसको स्टॉप भी कर सकते हैं और आपने जितने भी प्रीमियम पे किए हैं एक्सक्लूडिंग जीएसटी वो सारा का सारा आपको वापस मिल जाएगा। तो ये एक धमाकेदार प्लान है, आप इसके लिए जा सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको राइडर्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन गैदर करना होगा, क्योंकि मैक्सिमम लोग जब टर्म प्लान के बारे में बात करते हैं तो वो राइडर्स के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर नहीं करते हैं। ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होना चाहिए और आपको पता करना चाहिए टर्म प्लान लेने से पहले। अगर हम राइडर्स के बारे में बात करें तो एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट राइडर होता है, आपका क्रिटिकल इलनेस बेनिफिट राइडर होता है, तीसरा होता है आपका इनकम बेनिफिट राइडर, फोर्थ होता है आपका accidental disability benefit rider. Critical illness रहता है तो वहाँ भी आपको टर्म प्लान के जरिए बेनिफिट मिलता है। इनकम अगर आपका चला जाता है तो वहाँ पे भी आपको राइडर के जरिए बेनिफिट मिलता है। एक्सीडेंट अगर आपका होता है और आपका डेथ नहीं होता, डिसेबिलिटी हो जाता है, तो राइडर के जरिए यहाँ पे भी आपको बेनिफिट मिल जाता है। यानी आपके टर्म प्लान में जो राइडर्स है वो एडिशनल बेनिफिट प्रोवाइड करता है और ये सारे एडिशनल बेनिफिट हमें चाहिए क्योंकि लाइफ में कभी भी कुछ भी हो सकता है। और आप जब टर्म प्लान लें तो आप राइडर्स के बारे में ज़रूर पूछें कि हमें राइडर्स मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा और कौन कौन से राइडर्स या फिर कौन कौन से क्रिटिकल इलनेस डिजीज यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि हमारे लिए बेहतरीन ऑप्शन है जीरो कॉस्ट टर्म प्लान। अब हम टर्म प्लान लेना है तो हम कहाँ पे ले सकते हैं, तो इसके लिए हमारे सामने एक बेहतरीन ऑप्शन है policybazaar. आपने नाम तो ज़रूर सुन रखा होगा, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और वहाँ पे आपको बहुत सारे कंपनीज मिल जाएंगे, 20 प्लस, 50 प्लस और इवन 100 प्लस कंपनीज मिल जाएंगे जहाँ पे आप टर्म प्लान कंपेयर कर सकते हो और देख सकते हो कि हमारे लिए सबसे कम प्रीमियम वाला टर्म प्लान कौन सा है। और यहाँ पे अगर आप बात करें तो आपको 490 रुपीज़ पर मंथ में 1 करोड़ वाला टर्म प्लान मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको बहुत बार ऑनलाइन डिस्काउंट भी दिया जाता है, लगभग 10% 20% का कई बार आपको ऑनलाइन डिस्काउंट भी मिल जाता है और 24/7 क्लेम असिस्टेंस भी दिया जाता है। यानी आपने जिस कंपनी का insurance लिया है वहाँ तक जाने की ज़रूरत भी नहीं है, आपको policybazaar ही पूरा क्लेम असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा। साथ ही साथ यहाँ पे जो टर्म प्लान का कवरेज रहता है वो आपका 80 ईयर्स तक कवरेज रहता है और टर्म प्लान में लगभग 59 क्रिटिकल इलनेस डिजीज़ दिए जाते हैं जो कि कवर होता है with the help of rider. तो आपको ये सारा इन्फॉर्मेशन policybazaar आसानी से एक जगह प्रोवाइड करता है और जितने भी टर्म प्लान है सबको कंपेयर करके एक साथ आपको बताता है ताकि आप एक फाइनेंशियली वाइज डिसीजन ले सके। और अगर आप टर्म प्लान ले रहे हैं तो अपने लिए कम प्रीमियम वाला बेहतर टर्म प्लान खोज सके।
तो policybazaar आपका एक ऑनलाइन पोर्टल है जो कि आपको बहुत ज़्यादा पैसे की सेविंग भी करता है। अगर आप ऑफलाइन करवाने जाते हैं तो आपका लगभग 30 to 40% extra cost पे करना पड़ जाता है, जबकि ऑनलाइन में आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट सेव भी होता है और यहाँ पे आपका टाइम भी सेव हो रहा है। तो कम टाइम में कम पैसे में आपको यहाँ पे अच्छा खासा बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा policybazaar. तो यहाँ पे अगर हम प्लान डिटेल्स के ऊपर बात करें तो प्लान डिटेल्स में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा पीस ऑफ बेनिफिट मिलता हुआ दिख रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे आपका टैक्स सेविंग भी होता है। देख सकते हैं यहाँ पे आपको 80C के अंदर एनुअली आप लगभग 46,800 यानी 47,000 एनुअली आप सेव भी कर सकते हैं। यानी आपको यहाँ पे टैक्स बेनिफिट भी मिलता हुआ दिख रहा है, यानी आप बहुत कम अमाउंट पे कर रहे हैं और इसके बदले आपको अच्छा खासा चीज़ दिया जा रहा है। और ये सारा कुछ डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आपको policybazaar के वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो आप इंतज़ार किस बात की कर रहे हैं, आप यहाँ पे अपने लिए बेहतरीन टर्म प्लान खोज सकते हैं policybazaar के वेबसाइट पे विजिट करके। अगर आपको अपने लिए बेहतरीन टर्म प्लान देखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं आपके लिए बेहतरीन टर्म प्लान कौन सा है। और अगर आपको जो भी टर्म प्लान पसंद आता है तो वो टर्म प्लान ले सकते हैं। और हमने ऑलरेडी आपको टर्म प्लान के बेनिफिट बता दिया। और जब आप टर्म प्लान ले रहे हो तो एक बात आपको ज़रूर ध्यान देना है कि आपको फैमिली की ज़रूरत को ध्यान में रखते हुए आपको टर्म प्लान लेना है, ताकि जो बेनिफिट आप फैमिली को चाह रहे हैं वो बेनिफिट आपके नहीं रहने के बाद फैमिली को मिले। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन हमने प्रोवाइड किया वो इन्फॉर्मेशन आपको सही लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे शेयर करते रहेंगे। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।